राजनीतिक माहौल जब गर्मा जाता है तो इस पर हर कोई चुटकी लेना चाहता है। बात करें अगर सत्ता की तो सत्ता हर वक्त इस कोशिश में रहती है कि विपक्ष एक मौका दे जिससे उस पर वार किया जा सके। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Bihar के डिजिटल क्रांति के पायनियर न्यूज़ Bihar में। न्यूज़ Bihar लगातार आपको Bihar की सियासत से जोड़ रहा है। ऐसे में जो महागठबंधन है Bihar की, वो असमंजस में पड़ी हुई है। हर कोई इस महागठबंधन पर चुटकी ले रहा है। इस चुटकी पर एक बड़ा बयान आया है जेडीयू खेमे से। आपको बता दें कि कहते हैं कि जो भीतर खामे की खबर होती है उस पर मुहर लगाने का काम जो करता है वो मीडिया करती है। ऐसे में लगातार जिस तरीके से महागठबंधन का सीट शेयरिंग फंसा हुआ है, इसके बाद कयास लगाया जा रहा है। वहीं कई बड़े सूत्र कह रहे हैं कि आने वाले समय में कांग्रेस महागठबंधन से दूर हो जाएगी। ऐसे में अब जेडीयू की तरफ से वार कर दिया गया है महागठबंधन पर। साथ ही साथ इसमें एक पुराने चेहरे को वापस से सक्रिय किया गया है और कहा गया है कि Lalu यादव बेईमान हैं और बेईमानी करते हुए वो हक नहीं दे रहे हैं कांग्रेस का महागठबंधन में। ये बात जिसने कही है वो पुराने हनुमान रह चुके हैं कांग्रेस के। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं अशोक चौधरी की। अशोक चौधरी पूर्व में कांग्रेस के अध्यक्ष रह चुके हैं और उनके कार्यकाल में कांग्रेस ने विधानसभा चुनाव में एक अच्छा रिजल्ट दिया था Bihar में। अब जब वो जेडीयू खेमे में चले गए हैं और नीतीश कुमार के काफ़ी करीबी माना जाते हैं, ऐसे में जब संवाददाताओं ने अशोक चौधरी को घेर लिया और चुनाव पर प्रतिक्रिया लेना शुरू किया, महागठबंधन के सीट शेयरिंग पर प्रतिक्रिया लेना शुरू किया, तो उन्होंने प्यार जहां दिखाया कांग्रेस के लिए, वहीं Lalu यादव को बेईमान कह दिया। उन्होंने कहा कि लोकसभा चुनाव में जिस तरीके का माहौल बना हुआ है, जहां सीट शेयरिंग नहीं हो पा रहा महागठबंधन का, उस पर उन्होंने चुटकी ली और कहा कि Lalu यादव बेईमान हैं और कांग्रेस का वो हक मार रहे हैं।
इसका डिमांड है वो खराब डिमांड, लेकिन है कि आप ऑनेस्ट ही नहीं है कांग्रेस के प्रति, क्योंकि उनको लगता है कि कांग्रेस मजबूत होगी तो माइनॉरिटी का वोट हमारे पास शिफ्ट कर जाएगा और खाली हम यादव वोट लेकर रह जाएंगे। तो कांग्रेस को मजबूत प्रदेश में करना ही नहीं चाहते हैं Lalu प्रसाद यादव।
क्या लगता है कि अहंकार टकरा रहा है जिसके चलते अभी तक ये नहीं हो पा रहा है?
सामने देख के बोले भैया। नहीं, नहीं, अहंकार नहीं, ईमानदारी टकरा रहा है। ईमानदार है ही नहीं है Lalu प्रसाद यादव, कांग्रेस पार्टी के लिए ईमानदार है ही नहीं है।
पूर्व में जब वो कांग्रेस में थे, कांग्रेस की परिस्थितियों को वो बेहतर जानते हैं और शायद कांग्रेस एक राष्ट्रीय पार्टी है। कांग्रेस अपने वजूद को ढूंढ रही है और तीन राज्यों में जीतने के बाद कांग्रेस ने अपने वजूद को शायद ढूंढ भी लिया था और यही कारण था कि लगातार कांग्रेस अड़ी खड़ी थी आरजेडी के सामने महागठबंधन में सीट शेयरिंग को लेकर। ऐसे में अब बेईमान कहा गया है और जो सॉफ्ट कॉर्नर था अशोक चौधरी के अंदर कांग्रेस को लेकर, ये सॉफ्ट कॉर्नर नीतीश कुमार के अंदर भी रहता है कांग्रेस के प्रति। ऐसे में अब जब Lalu यादव को बेईमान कहा गया है और कहा जा रहा है लगातार जेडी जेडीयू खेमे से कि कांग्रेस को एक सम्मानजनक सीटें पर समझौता करना चाहिए, तो देखना बेहद दिलचस्प होगा कि जहां सूत्र कह रहे हैं कि महागठबंधन टूट सकता है, ऐसे में जेडीयू का ये चुटकी कितना भारी पड़ता है महागठबंधन में, ये देखना बेहद ही दिलचस्प होगा। आप जुड़े रहे Bharat Live टीवी के इस Youtube चैनल से, हम आपको पल पल अपडेट्स देते रहेंगे और जुड़े रखेंगे भारत के साथ Bihar की राजनीति से। धन्यवाद।
हमारे Facebook पेज को लाइक करें, Twitter पर फॉलो करें NewsBiharLive और साथ ही साथ हमारे Youtube चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।